हेलो बच्चों, नमस्कार। PUBLIC CARRIER यूट्यूब चैनल की तरफ से मैं विनोद एक बार फिर से आप लोगों का मोस्ट वेलकम करता हूं। हाजिर हूं जनरल नॉलेज यानी जीके से बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो लेके, जिसमें हम टी ट्वेंटी सीरीज़ में आप लोगों को खेल से संबंधित 20 महत्वपूर्ण सवाल कवर कराएंगे। ये वो प्रश्न रहेंगे जो आपकी प्रीवियस ईयर एग्ज़ाम में पूछे हुए होंगे और आगामी परीक्षा के लिए बहुत ही उपयोगी और ख़ास होंगे। तो आप लोगों को इस वीडियो को फुल वॉच करना है, फुल, ठीक है ना। दूसरा, आप लोग समझ के चलिए, आपको अब टेस्ट की तरह बड़ी वीडियो देखने की आदत नहीं है। फिफ्टी फिफ्टी आपको बोरिंग सा नज़र आने लगा है, तो अब ट्रेंड है टी ट्वेंटी का, है ना, बहुत जल्दी ख़त्म हो जाए ऐसी आप लोग को वीडियो चाहिए और अच्छी नॉलेज भी चाहिए। तो टी ट्वेंटी सीरीज़ में ही आप लोगों को हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से लगातार वीडियोस दी जाएंगी, विषयवार, किसी दिन खेल, किसी दिन आधुनिक भारत, किसी दिन मध्यकालीन भारत, किसी दिन विश्व भूगोल, किसी दिन भारत का भूगोल, ऐसे ही आप लोगों को लगातार वीडियोस मिलती रहेंगी, जिससे कि आपकी जो तैयारी है वो थोड़ा और अच्छा हो जाएगी। स्टार्ट करता हूँ वीडियो को, और स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, एक बार रेड बटन पे टिक कर दीजिए, वैसे काला कलर है बटन का, है ना, सब्सक्राइब कर लीजिए यू-, यूट्यूब चैनल को। देखिए, सबसे पहला सवाल है, टिवडल जो शब्दावली है वो किस खेल से संबंधित है? एसएससी सीपीओ एग्जाम 2017 के एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया था। टिवडल किस खेल से संबंधित शब्दावली है, पद है, आखिर क्या है? Table tennis, lawn tennis, golf या फिर तैराकी। देखिए, पहले सवाल का सही और सटीक आंसर जाएगा टेबल टेनिस के साथ में, ठीक है ना। टिवडल टेबल टेनिस से संबंधित एक पद है। चलिए इससे रिलेटेड फैक्ट कवर कराता हूं। देखिए, टिवडल जो संबंधित है वो टेबल टेनिस से संबंधित है। यहाँ देखिए, है ना, देखिए टिवडल टेबल टेनिस के खेल से संबंधित एक पद है। आपसे पूछ सकता है टिवडल क्या है, एक पद है यानी कि शब्दावली है जिसका तात्पर्य क्या होता है। तो जिसका तात्पर्य होता है खेल के दौरान रैकेट को पलटने हेतु घुमाने से इसका तात्पर्य होता है। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, रिपीट हो सकता है। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर 2 की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म अर्थात जोड़ा, युग्म का मतलब क्या होता है? युग्म का मतलब होता है दोस्त जोड़ा। तो कौन सा जोड़ा है जो सुमेलित, सु का मतलब अच्छा, मेल नहीं खाता? एसएससी स्टेनोग्राफर एग्जाम 2017 में पूछा गया। आंगा खा खप फुटबॉल से, उबेर कप गोल्फ से, ड्यूरेंट कप फुटबॉल से, राइडर कप गोल्फ से। बताइए कौन सा इसमें से सुमेलित नहीं है। देखिए राइडर कप गोल्फ से ही संबंधित है, ये तो राइट लिखा हुआ है। ड्यूरेंट कप फुटबॉल से ही संबंधित है, बिल्कुल सही। उबेर कप ये भी गोल्फ से है, लेकिन आगा खां कप ये फुटबॉल से संबंधित नहीं है। फिर ये किससे संबंधित है आगा खां? ये संबंधित है हॉकी से। किससे संबंधित है? हॉकी से संबंधित है। विकल्प यहाँ आपका ए सही हो जाएगा। और मैं यहाँ फैक्ट में ही सारी चीज़ें आपकी कवर करा देता हूँ, विद एक्सप्लेनेशन आपको हमारी ये वीडियो मिल रही है। देखिए तो आगा खां कप जो है वो किससे संबंधित है? हॉकी से। उबेर कप बैडमिंटन से संबंधित है, ड्यूरेंट कप फुटबॉल से, और राइडर कप जो है वो गोल्फ से संबंधित है, ठीक ना। तो इस प्रकार से अगर देखें तो ए विकल्प इसमें से अलग हो जाता है। आगे बढ़िए सवाल नंबर तीन की तरफ। निम्नलिखित में से कौन से गेंद का इस्तेमाल नहीं किया जाता? कौन से खेल में गेंद का इस्तेमाल नहीं होता? ये क्वेश्चन आया हुआ है एसएससी सीएचएसएल 2017 के एग्जाम में। खेल कौन सा है जिसमें गेंद का इस्तेमाल नहीं होता? जरा बताइए। देखिए फुटबॉल, ठीक है ना, देखिए फुटबॉल, क्रिकेट, बैडमिंटन या टेनिस। टेनिस में भी बॉल होती है, क्रिकेट में भी बॉल होती है, फुटबॉल में, क्योंकि फुटबॉल, क्रिकेट में भी बॉल और टेनिस में भी। तो बैडमिंटन ही एकमात्र ऐसा खेल बचा जिसमें गेंद का इस्तेमाल नहीं किया जाता। चलिए इससे रिलेटेड फैक्ट कवर कर लेते हैं जरा। उपयुक्त दिए गए खेलों में से बैडमिंटन खेल में गेंद का प्रयोग नहीं होता। बैडमिंटन का खेल रैकेट तथा शटलकॉक, है ना, शटलकॉक याद रखना, बैडमिंटन का जो खेल होता है वो रैकेट और शटलकॉक से खेला जाता है। याद रखिए उपयोगी है। किस खेल में गेंद का प्रयोग नहीं किया जाता? तो बैडमिंटन में नहीं किया जाता, याद रखो। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। निम्नलिखित में से कौन सा पहला हैवीवेट मुक्केबाज है जो अपने सारे जीवन काल में कभी परास्त नहीं हुआ? तो कौन सा है हैवीवेट, है ना, मुक्केबाज जो कभी अपने जीवन में परास्त ही नहीं हुआ? तो देखिए सही आंसर इसका वो जाएगा रॉकी मार्सिएनो, है ना, रॉकी मार्सिएनो ये पहले मुक्केबाज हैं हैवीवेट में जो अपने पूरे जीवन काल में कभी हार नहीं देखे, यानी कि किसी से परास्त नहीं हुए। इससे रिलेटेड फैक्ट कवर करते हैं, जरा ध्यान से देखिएगा। देखिए इतावली अमेरिकी बॉक्सर, आपसे पूछ सकता है कहाँ का बॉक्सर था, तो इतावली, अमेरिका में भी इतावली, वहाँ से संबंधित था कौन? रॉकी मार्सिएनो। याद रखो रॉकी मार्सिएनो अपनी संपूर्ण बॉक्सिंग कैरियर में कभी परास्त नहीं हुए। वह 23 सितंबर उन्नीस से 27 अप्रैल 1956 तक विश्व हैवीवेट चैंपियन रहे थे। कब से कब तक? 23 सितंबर उन्नीस सौ बावन से 27 अप्रैल 1956 तक। और अपने पूरे जीवन में ये कभी परास्त नहीं हुए। कहाँ के निवासी थे? अमेरिकी थे, अमेरिकी बॉक्सर और इतावली, याद रखना, ठीक है ना भैया। अगले सवाल की तरफ चलते हैं, सवाल नंबर पाँच, वर्धमान ट्रॉफी किससे संबंधित है? वर्धमान ट्रॉफी किससे संबंधित है? देखिए ये वर्धमान लिखा हुआ है लेकिन वर्धमान है। वर्धमान ट्रॉफी किससे संबंधित है? एसएससी मल्टीटास्किंग एग्जाम 2011 में यह क्वेश्चन पूछा गया था। कुश्ती, मुक्केबाजी, भारोत्तोलन या फिर कबड्डी, इंपॉर्टेंट है सवाल। तो वर्धमान ट्रॉफी संबंधित है दोस्त भारोत्तोलन से, विकल्प यहाँ इसका सी बिल्कुल राइट है। देखिए इससे रिलेटेड फैक्ट, तो देखिए भारोत्तोलन से संबंधित है वर्धमान ट्रॉफी, है ना, याद रखना, पूछ सकता है आप लोगों से, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत का राष्ट्रीय खेल हॉकी आपको पता होगा। सवाल नंबर छः देखिए, सुब्रतो कप का संबंध किस खेल के साथ है? SSC data entry operator exam 2008 में पूछा गया। सुब्रतो कप का किसके साथ में संबंध है? फुटबॉल, हॉकी, बास्केटबॉल या बैडमिंटन? ठीक है, फटाफट से बताइए। देखिए सही आंसर जाएगा सुब्रतो कप का संबंध होता है फुटबॉल के साथ में। विकल्प यहाँ आपका बी बिल्कुल राइट हो जाएगा दोस्त। क्लियर हो गया? चलिए इससे रिलेटेड फैक्ट देख लीजिए जरा। सुब्रतो कप भारत की अंतर स्कूलीय फुटबॉल प्रतियोगिता है जो स्कूलों में आयोजित की जाती है। याद रखना सुब्रतो कप ऐसा है जो भारत की आंतरिक स्कूलीय फुटबॉल प्रतियोगिता है, यानी चैंपियनशिप है, याद रखना, ठीक है ना। सुब्रतो कप का संबंध किसके साथ में है? फुटबॉल के साथ में, याद रखो ये चीज़ पूछी जा सकती है। विकल्प बी बिल्कुल राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बास्केटबॉल के खेल में दोनों ओर कितने खिलाड़ी होते हैं? एसएससी मल्टीटास्किंग एग्जाम 2015 में पूछा गया था। बास्केटबॉल में, है ना, दोनों ओर कितने खिलाड़ी होते हैं? तो देखिए सही आंसर जाएगा बास्केटबॉल खेल में दोनों ओर खिलाड़ियों की संख्या होती है दोस्त पाँच। तो विकल्प यहाँ डी बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है ना, डी बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए इससे रिलेटेड फैक्ट कवर कर लेते हैं और लगभग यहाँ जितने भी आपके खेल हैं उनसे रिलेटेड सारी चीज़ें कवर करा दूंगा। देखिए क्रिकेट, फुटबॉल और हॉकी में कभी आप लोगों से पूछे कि ये बताइए हॉकी, क्रिकेट, फुटबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं, तो ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। क्रिकेट में भी ग्यारह होते हैं, फुटबॉल में भी ग्यारह होते हैं, हॉकी में भी ग्यारह होते हैं। रग्बी फुटबॉल यानी रबड़ी, रबड़ी बन जाएगी फुटबॉल में कब? जब पंद्रह खिलाड़ी खेलेंगे मैदान पे, तो रग्बी फुटबॉल में पंद्रह खिलाड़ी होते हैं। बेसबॉल जो कि अमेरिका का राष्ट्रीय खेल है, और खो खो, है ना, बेसबॉल और खो खो में नौ नौ खिलाड़ी होते हैं प्रत्येक टीम में, याद रखना।
नेट बॉल और वाटर पोलो, वाटर यानी पीएच मान होता है ना, है ना, याद रखो। तो नेट बॉल और वाटर पोलो में सात खिलाड़ी होते हैं, वॉलीबॉल में छः खिलाड़ी होते हैं, बास्केटबॉल पूछा हुआ है देखिए इसी में पाँच खिलाड़ी होते हैं, पोलो में चार खिलाड़ी होते हैं, टेनिस और बैडमिंटन में एक या दो खिलाड़ी होता है। तो ये एक एक पॉइंट इंपॉर्टेंट था यहाँ पे, ठीक है ना। एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो। इसी प्रकार से pdf आप लोगों को मिलेगी। आगे बढ़ते, बेसबॉल में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? बेसबॉल में, ठीक है ना, अमेरिका का राष्ट्रीय खेल बेसबॉल है। और अभी मैंने आप लोगों को बता के निपटा हूँ कि कितने खिलाड़ियों की संख्या होती है, तो सही आंसर जाएगा बेसबॉल में खिलाड़ियों की संख्या होती है नौ, है ना। और क्रिकेट, फुटबॉल और हॉकी में ग्यारह होते हैं, है ना, पंद्रह होते हैं रग्बी फुटबॉल में, रग्बी फुटबॉल, रग्बी फुटबॉल। और ये जो ग्यारह होते हैं ये किस किस में, तो एक तो हॉकी में ग्यारह होते हैं, एक फुटबॉल में ग्यारह होते हैं, फुटबॉल खाली आए तब, और एक होता है क्रिकेट, क्रिकेट में भी कितने होते हैं, ये ग्यारह ही होते हैं। सात किस में होते हैं, तो देखिए सात होते हैं नेट बॉल में, नेट बॉल और वाटर पोलो, वाटर पोलो में कितने खिलाड़ी होते हैं, सात होते हैं दोस्तों। और मैंने यहाँ फिर से आप लोगों के लिए वही चीज़ लगा दी जो पिछले क्वेश्चन में कवर कराई थी। क्रिकेट, फुटबॉल, हॉकी में ग्यारह खिलाड़ी, रग्बी फुटबॉल में पंद्रह, बेसबॉल खो खो में नौ खिलाड़ी, नेटबॉल तथा वाटर पोलो में सात खिलाड़ी, वॉलीबॉल में छः खिलाड़ी, बास्केटबॉल में पाँच खिलाड़ी, पोलो में चार, है ना, पोलो में चार, टेनिस और बैडमिंटन में एक या दो खिलाड़ी होता है। आगे बढ़ते हैं, वाटर पोलो में हर टीम में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? तो अभी बताया था वाटर पोलो, तो वाटर पोलो में कितना होता है, वाटर पोलो में सात होता है, बेसबॉल और खो खो में नौ होता है, पांच खिलाड़ी होते हैं, ये किस में होते हैं, बास्केटबॉल में, याद रखना, ठीक है ना। और चार खिलाड़ी होते हैं किस में, ये पोलो में चार खिलाड़ी होते हैं, ठीक है ना। फिर से वही रिपीटेशन आप लोगों के लिए लगातार लगाया है, ध्यान से देख लीजिए। आगे अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। सवाल नंबर है दस। सवाल नंबर दस है, एजरा पूछे या एजायर कप पूछे, एजायर कप या एजरा कप ये किससे संबंधित है? पोलो से संबंधित है, हॉकी से, फुटबॉल से या फिर नौका चालन? एसएससी सीएचएसएल एग्जाम 2015 में पूछा गया था, एजरा कप, याद रखो, ठीक है। सही आंसर है एजायर कप, एजरा कप ये पोलो से संबंधित है, विकल्प बिल्कुल ए सही है इसका। देखिए एक्सप्लेनेशन देखिए, एजरा कप एक लोकप्रिय पोलो टूर्नामेंट है। क्या है एजरा कप? ये पोलो का टूर्नामेंट है जिसका आयोजन कलकत्ता के पोलो क्लब के द्वारा किया जा सकता है। और आप लोगों से पूछे कि एजरा कप का आयोजन किसके द्वारा? कलकत्ता के पोलो क्लब के द्वारा प्रतिवर्ष आयोजन किया जाता है। प्रथम एजरा टूर्नामेंट जो आयोजित किया गया था वो 1880 में आयोजित किया गया था कलकत्ता में, याद रखो 1880 में आयोजित किया गया था प्रथम एजरा कप, ठीक है ना। तो इंपॉर्टेंट है, याद रखो।
आगे बढ़िए, सवाल नंबर ग्यारह है, शिव थापा किस खेल से संबंधित हैं? शिव थापा जी, ठीक है ना, शिव थापा किस खेल से संबंधित हैं? सवाल नंबर ग्यारह, फुटबॉल, मुक्केबाजी, जिम्नास्टिक या फिर तैराकी। तो देखिए सही आंसर जाएगा शिव थापा संबंधित है मुक्केबाजी से। विकल्प इस सवाल में बी बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है ना। ये शिव थापा से, शिव जो थापा थे दोस्त, ये कहाँ से संबंधित है? ये असम से संबंधित है, असम जिसकी राजधानी दिसपुर है, और ये मुक्केबाजी में फेमस थे। एसएससी सीपीओ ने पूछा था 2017 में ये क्वेश्चन। देखिए शिव थापा किस खेल से संबंधित? तो शिव थापा भारतीय मुक्केबाज, इनका जन्म असम के गुवाहाटी में हुआ था, ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखो। आगे बढ़ते हैं, गीत सेठी का नाम आप निम्नलिखित में से किस खेल के साथ जोड़ते हैं? Geet Sethi assistant exam 2008, SSC text assistant exam 2008, golf से संबंधित है गीत सेठी, बिलियर्ड से संबंधित है, लॉन टेनिस से या फिर क्रिकेट से। तो सही आंसर हो जाएगा गीत सेठी का संबंध है बिलियर्ड से, तो बी विकल्प इस सवाल में बिल्कुल दोस्त राइट हो जाएगा। चलिए, तो गीत सेठी बिलियर्ड्स के खिलाड़ी हैं। आगे बढ़ते हैं, नारायण कार्तिकेय किस खेल के खिलाड़ी हैं? एसएससी टैक्स असिस्टेंट 2006 के एग्जाम में पूछा गया था नारायण कार्तिकेय को। फार्मूला वन कार रेस दौड़, शूटिंग, शतरंज या गोल्फ। तो देखिए नारायण कार्तिकेय संबंधित हैं फार्मूला वन कार रेस के साथ में। विकल्प इस सवाल में ए राइट हो जाएगा दोस्त, ठीक है। नारायण कार्तिकेय किस खेल के खिलाड़ी हैं? तो भारतीय फार्मूला वन कार रेस के फार्मूला या फिर रेसर हैं, याद रखो। आगे बढ़ते हैं, थॉमस कप का संबंध निम्नलिखित में से किस खेल के साथ है? एक और उपयोगी सवाल, थॉमस कप का संबंध किस खेल के साथ है? हॉकी, फुटबॉल, बास्केटबॉल या फिर बैडमिंटन। तो देखिए थॉमस कप का जो संबंध है वो संबंध है बैडमिंटन के साथ। डी विकल्प बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए थॉमस कप के संबंध में सूचनाएँ वो जरा ध्यान से देखिए। पुरुषों की बैडमिंटन प्रतियोगिता की ट्रॉफी थॉमस कप कहलाती है। किसकी? पुरुषों की प्रतियोगिता होती है, जबकि उबेर कप का संबंध महिला टेनिस से होता है। आपसे पूछ सकता है पुरुषों की बैडमिंटन प्रतियोगिता क्या कहलाती है? थॉमस कप। और जबकि उबेर कप किससे संबंधित है? महिला टेनिस से संबंधित है, याद रखना। आगे बढ़िए, क्रिकेट के बल्ले बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस लकड़ी का प्रयोग किया जाता है? एसएससी सीएचएसएल एग्जाम 2015 में पूछा गया। मोरस एल्बा, सेंड्रस देवदार, लिनन है ना, लिनन, यूसीटे, यूसीटे सोईमन, याद रखो। अगला, सैलिक्स परफ्यूरिया। तो क्या और कौन सी लकड़ी होती है? तो वो लकड़ी होती है सैलिकस परयूरिया या परप्यूरिया, याद रखो परप्यूरिया। तो विकल्प डी बिल्कुल राइट आंसर के रूप में माना जाएगा। चलिए इससे रिलेटेड फैक्ट कवर करते हैं। क्रिकेट के बल्ले बनाने के लिए सैलिकस परप्यूरिया लकड़ी का प्रयोग किया जाता है। इसके अतिरिक्त सैलिकस प्रजाति में ही आने वाली सैलिकस एल्बा केरुलिया का प्रयोग भी क्रिकेट बल्ले के निर्माण में ही सहायक होता है। आगे बढ़ते, पिचर शब्द का संबंध किस खेल के साथ होता है? एसएससी एफसीआई यानी फूड कॉरपोरेशन वाली, तो एसएससी एफसीआई 2012 के एग्जाम में पूछा गया था पिचर का संबंध किसके साथ में? कुश्ती, मुक्केबाज, बेसबॉल, है ना, याद रखना बेस, है ना, बेस पे बॉल करी तो पिच गया। तो बेसबॉल जो कि अमेरिका का राष्ट्रीय खेल है जिसमें खिलाड़ियों की संख्या खो खो और इसमें बराबर होती है, नौ खिलाड़ी होते हैं। तो बी ना हो के सी विकल्प बिल्कुल इसका सही आंसर हो जाएगा। देखिए पिचर शब्द का जो संबंध है वो किसके साथ में है? पिचर बेसबॉल से संबंधित शब्दावली है। बेसबॉल में पिचर वह होता है जो कैचर को गेंद, है ना, जो कैचर को गेंद फेंकता है, याद रखना कैचर को गेंद फेंकता है उसे कहते हैं पिचर, याद रखो। पिचर बेसबॉल से संबंधित शब्दावली है। बेसबॉल में पिचर वह होता है जो कैचर को गेंद फेंकता है, उसे पिचर नाम देते हैं। सत्रहवां नंबर, क्रिकेट की गेंद को किस कोण से मारा जाना चाहिए ताकि वह अधिकतम क्षैतिज दूरी तक जा सके? इंपॉर्टेंट, क्षैतिज से साठ डिग्री का कोण, क्षैतिज से 45 डिग्री का कोण, क्षैतिज से 30 डिग्री का कोण या क्षैतिज से 15 डिग्री का कोण। तो क्रिकेट की गेंद को किस कोण से मारा जाना चाहिए? एसएससी मल्टीटास्किंग एग्जाम था साल 2011 वाला। क्षैतिज से 45 डिग्री के कोण पर मारा जाना चाहिए, है ना, तो जिससे कि उसकी दूरी जो है वो अधिकतम होगी। ठीक है भैया, देख लीजिए जरा, क्रिकेट की गेंद को 36 से 45 डिग्री के कोण से फेंके जाने पर वह अधिकतम क्षैतिज दूरी तय करेगी। अगला देखिए, भारत का फ्लाइंग सिख किसे कहा जाता है? एसएससी टैक्स असिस्टेंट 2009 के एग्जाम में ये पूछा गया था। तो किसे कहा जाता है? मोनिंदर सिंह, अजीत पाल सिंह, जोगिंदर सिंह या फिर मिल्खा सिंह। तो फ्लाइंग सिख बहुत, है ना, यानी उड़न परी, एक तो फ्लाइंग सिख एक फ्लाइंग फिश होती है, है ना, महिला जिसे बोलते हैं, और ये फ्लाइंग सिख हैं जिन्हें कहा जाता है मिल्खा सिंह। मिल्खा सिंह फेमस थे, है ना। तो डी विकल्प बिल्कुल राइट हो जाएगा। जरा कवर करिए, भारतीय एथलीट मिल्खा सिंह को फ्लाइंग सिख के उपनाम से भी जाना जाता है। तो फ्लाइंग सिख किसका उपनाम है? मिल्खा सिंह का, याद रखो। आगे देखिए अगले सवाल को, भारतीय क्रिकेट टीम में पहला सेंचुरियन, सेंचुरियन का मतलब शतक बनाने वाला, सौ रन बनाने वाला कौन था? बताइए फटाफट से।
वीन माकंड, सी के नायडू, लाला अमरनाथ या फिर मंसूर अली पटौदी। तो भारतीय क्रिकेट टीम में पहला सेंचुरियन थे लाला अमरनाथ जी। विकल्प बिल्कुल सी सही हो जाएगा इस सवाल में। देखिए इस सवाल से रिलेटेड फैक्ट कवर करते हैं जरा। भारतीय क्रिकेट के इतिहास में प्रथम टेस्ट शतक बनाने का रिकॉर्ड लाला अमरनाथ के नाम है। उन्होंने दिसंबर 1933 में इंग्लैंड के विरुद्ध दूसरी पारी में शानदार 118 रन बनाए थे। तो पहला शतक किसने बनाया था क्रिकेट में, है ना, वो भी टेस्ट में लाला अमरनाथ ने बनाया था 1933 में और 118 रन का योगदान दिया था। सवाल नंबर 20, भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान अजहरुद्दीन लोकसभा में उत्तर प्रदेश के किस चुनाव क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते हैं अजहरुद्दीन जी, बताइए। मुरादाबाद, मिर्जापुर, मेरठ या फिर मथुरा। तो भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान थे जो अजहरुद्दीन, ये लोकसभा में उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद, मुरादाबाद चुनाव क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते हैं। बी विकल्प बिल्कुल राइट हो जाएगा। देखिए भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान मोहम्मद अजहरुद्दीन उत्तर प्रदेश की मुरादाबाद लोकसभा का प्रतिनिधित्व करते हैं और मुदा-, मुरादाबाद को पीतल नगरी भी कहा जाता है, अलीगढ़ को ताला नगरी कहा जाता है, आगरा को पेठा नगरी, ताज नगरी के नाम से भी जानते हैं, है ना। तो भारत में इस समय वर्तमान में 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, ठीक है। भारत की संविधान में 395 अनुच्छेद मूल रूप से और करेक्शन हो हो के 470 से ज़्यादा हो गए हैं, ठीक है ना। संविधान को बनाने में 2 वर्ष 11 माह 18 दिन का समय लगा था, ठीक है। तो जो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे आज के टॉप 20 में वो आप लोगों को कवर हो गए। डेली वेज ऐसी ही वीडियो आप लोगों को मिलेगी। जय हिंद, वंदे मातरम।